हेलो एवरीवन, आज मैं Fossil Gymnosperm Williamsonia के बारे में डिस्कस करूँगा। ये जो आप पिक्चर देख रहे हैं, यह आज से बहुत पहले अपर ट्राइसिक से लेकर जुरासिक पीरियड जो समय है, जब डायनासोर बहुत ही अबेंडेंटली पाए जाते थे, उसी समय यह प्लांट भी खूब प्रचुर मात्रा में पाया जाता था। सर विलियमसन ने 1870 के अंदर इस प्लांट के जो फॉसिल है उसको खोजा और इसका जो नाम है वो जेमिया गिगास नाम रखा। और बॉटनी का एक रूल है बाइनोमियल क्लासिफिकेशन का कि जब भी आप बॉटनिकल नेम कोई भी लिखते हैं तो उसके नीचे आप अंडरलाइन लगाएँगे। लेकिन सर विलियमसन के सम्मान के अंदर इस प्लांट का नाम जेमिया गिगास से बदलकर Williamsonia रख दिया गया। भारत के अंदर Williamsonia की जो प्रजाति जो पाई जाती है वो Williamsonia सिवार्डियाना है। Williamsonia सिवार्डियाना, जिसकी खोज प्रोफेसर बीरबल, आप ये नाम ध्यान रखना, प्रोफेसर बीरबल साहनी, प्रोफेसर बीरबल साहनी ने बिहार की राजमहल पहाड़ियों के अंदर इसकी खोज की थी। प्रोफेसर बीरबल साहनी के एक स्टूडेंट थे प्रोफेसर गुप्ता ने 1943 के अंदर Williamsonia की एक अन्य जो स्पीसीज है उसकी खोज की और उनका नाम जो है वो प्रोफेसर बीरबल साहनी के सम्मान में Williamsonia साहनाई नाम रखा। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट है, Williamsonia साहनाई, साहनी जी के सम्मान में। Williamsonia जो है वो दिखने में साइकस के समान ही है। इसकी आकार आकृति जो भी दिखाई देती है, इसकी साइज वो एकदम साइकस के समान ही है। आज हम जो डिस्कस करेंगे वो Williamsonia को स्पॉटिंग में तीन मिनट के अंदर किस तरह से आपको क्या-क्या लिखना है। सबसे पहले आपको जब भी इसका डायग्राम या नाम स्पॉटिंग में लिखा जाए कि Williamsonia के बारे में लिखना है, तो आप आइडेंटिफिकेशन लिखेंगे। Given plant material is Williamsonia which is a fossil gymnosperm. Second, फिर आप इसके क्लासिफिकेशन लिखेंगे, division gymnosperm, class Cycadopsida, ऑर्डर साइकेडोडिएडेल्स, इसका जो दूसरा नाम है वो बेनिटाइटेल्स भी होता है। तो आपको दोनों ही नाम बोलने हैं, ऑर्डर में बेनिटाइटेल्स या साइकेडोडियोडेल्स। ठीक है, थोड़ा सा नाम आपको हार्ड लगेगा, लेकिन आप जैसे जैसे प्रैक्टिस करते जाएँगे वैसे वैसे आपकी अच्छी प्रैक्टिस सही नाम जाता जाएगा। और फैमिली जो है विलियमसोनियसी और जीनस Williamsonia, उस तत्पश्चात आप डायग्राम बनाएँगे। डायग्राम के अंदर ये आप ये लेबल डायग्राम बनाएँगे। इसका डायग्राम बनाने के बाद लेबल करेंगे। ये स्टेम है, यहाँ स्ट्राइल शूट पाई जाती है। यहाँ पे जो आपको ये चीज़ स्कार्स दिखाई दे रहे हैं, ये पत्तियों के गिरने के पश्चात बनने वाले लीफ स्कार्स हैं। फिर यहाँ फीमेल स्ट्रोबिलस और यहाँ पे जो लीव्स हैं, ये आप चार पांच नाम जितने भी लेबलिंग कर सकते हैं उतने कीजिए। इसके बाद बारी आती है कमेंट्स की। कमेंट पे आप देख सकते हैं कि ये बिहार की राजमहल पहाड़ियों के गोंडवाना जो रॉक्स थी उसमें इसकी खोज की गई थी। इसकी जो प्लांट बॉडी है वो स्पोरोफाइटिक होती है। इसकी प्लांट बॉडी पाम लाइक होती है, जैसा कि मैंने बताया था साइकस जैसी, और बहुत ही यह जो स्लो ग्रोइंग प्लांट था। स्टेम देखते हैं तो देखिए स्टेम जो है वो इसका स्टेम छोटा है, सीधा खड़ा है, सिलेंड्रिकल है, यानी कि एकदम बेलनाकार है, और ब्रांचिंग इसके अंदर पाई जाती है। कई किताबों में लिखा हुआ है कि जो Williamsonia अनब्रांच अवस्था के अंदर पाया जाता है। ठीक है, और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी प्लांट बॉडी में जैसे बताया था परसिस्टेंट लीफ स्कार्स पाए जाते हैं पूरे Williamsonia के इसके फॉसिल पर। फिर लीव्स देखा जाए तो आप ये लीफ देख सकते हैं। लीव्स जो हैं वो पिन्नेटली कंपाउंड लीव्स होती थी, यानी कि पिच्छाकार संयुक्त। और प्लांट के सबसे ऊपर पार्ट में देखा जाए तो एक क्राउन के जैसे ये जो पत्तियाँ हैं वो अरेंज रहती थी, स्पाइरली अरेंज्ड। ठीक है, और जहाँ से हम बात करते हैं ब्रांचेस की, तो ये भी क्या है, स्केल्स के द्वारा जो है वो ढके हुए रहते थे। और ये जो प्लांट होता था यह प्लांट डायोसिस प्लांट होता था। मेल एंड फीमेल जो प्लांट होते थे वो अलग-अलग होते थे। और इस प्लांट में जो स्ट्रोबिलस जो डेवलप होते थे वो शॉर्ट ब्रांच लेटरल शूट्स के अंदर डेवलप होते थे। ठीक है, तो ये पॉइंट्स कुछ एक पॉइंट हैं, इसमें से आप कोई भी पाँच पॉइंट आप लिख सकते हैं। ठीक है, और इसके बाद में मैं आपके कुछ लाइकेंस के बारे में, एल्की फंजाई, उन स्पोर्ट्स के बारे में भी मैं आपको वीडियो बनाऊंगा। धन्यवाद।